Welcome to Maharashtra Engineering Academy. आज हम लोग basic science के chemistry का थर्ड चैप्टर देखने वाले हैं। ओके, थर्ड चैप्टर का नाम है हमारा, बहुत बड़ा नाम है, देखो, paints, varnishes, insulator, polymer, adhesive and lubricant. So basically ये चैप्टर में हम लोग ये सब के बारे में पढ़ने वाले। क्या क्या है देखो, पेंट्स है, varnishes है, इंसुलेटर है, पॉलीमर है, अडेसिव है एंड लुब्रिकेंट्स। अभी ये सब जो नाम है आप लोग ने डे टू डे लाइफ में कहीं ना कहीं तो सुने होंगे, सबके आ, सबको पता है ये क्या होते हैं, पर उसका जो डिटेल है ये आप लोग को ये चैप्टर में पढ़ना है chemistry के फॉर्म में। मतलब डे टू डे लाइफ में हम लोग ने देखा है इसका यूज़ क्या होता है, पर in chemis in terms of chemistry, chemistry के लैंग्वेज में उसका यूज़ क्या होता है, इसकी रिएक्शंस कैसे होती है, उसके फंक्शंस क्या है, उसमें क्या यूज़ होता है, कौन सा केमिकल यूज़ होता है, आ, कौन का, कौन सा मटेरियल यूज़ होता है, ये सब अब हम ये चैप्टर में देखने वाले। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, फर्स्ट है हमारा पेंट। सो पेंट बेसिकली क्या होता है, पेंट आप लोग को नाम से ही पता होगा, पेंट मतलब क्या आपके दिमाग में आएगा, आया होगा, जो हम, हम पेंटिंग के लिए यूज़ करते हैं हमारे स्कूल लाइफ में, जो हमारे घर में यूज़ किया जाता है, हमारे फर्नीचर में यूज़ किया जाता है, कोई भी मेटल, मेटल को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये सब टाइप्स ऑफ पेंट्स है जो हम लोग डे टू डे लाइफ में हर एक चीज़ के ऊपर यूज़ करते हैं। ओके, सो पेंट बेसिकली क्या होता है देखो, mechanical dispersion mixture of one or more pigment in a vehicle. Vehicle के अंदर, व्हीकल मतलब कार गाड़ी नहीं, व्हीकल मतलब मटेरियल होता है। सो व्हीकल के अंदर, uh, different types of one or more pigment का मिक्सचर बना के, वन और मोर, मोर चीज़ें, एक से ज़्यादा चीज़ें मिलाकर मिक्सचर बनाया जाता है, उसको बोलते हैं हम लोग पेंट। जो हम लोग यूज़ करते हैं कहाँ, हमारे वॉल पेंटिंग के लिए, हमारे फर्नीचर के लिए, हमारे मेटल प्रोटेक्शन के लिए, आ, कोई भी डेकोरेटिव पीस को, आ, और भी ब्यूटीफुल बनाने के लिए हम लोग पेंट्स यूज़ करते हैं, कोई भी पेंटिंग बनाने के लिए यूज़ करते हैं। ओके, सो ये यूजेस है हमारे पेंट के। सो पेंट समझ में आया क्या है, मैकेनिकल डिस्पर्शन मिक्सचर है वन और more pigment in a vehicle. अब सोचेंगे व्हीकल क्या है, व्हीकल मतलब हमारी कार गाड़ी नहीं होती। व्हीकल chemistry के, chemistry के लैंग्वेज में व्हीकल मतलब क्या होता है, एक लिक्विड कंसिस्टिंग होता है, लिक्विड होता है। लिक्विड में क्या होता है, first non volatile film forming material होता है, ड्राइंग ऑयल होता है और थिनर होता है। ये तीन चीजें मिलाकर हमारा व्हीकल बनता है। थिनर की यूज, यूज किया जाता है थिन करने के लिए, उसकी, अ, कंसिस्टेंसी कम कर, अ, थिन करने के लिए। ड्राइंग ऑयल क्यों यूज़ किया जाता है, क्योंकि ड्राइंग प्रोसेस है, जो सूखने की प्रोसेस है, उसको स्पीड अप करने के लिए, एसेलरेट करने के लिए ड्राइंग ऑयल यूज़ किया जाता है। और फिल्म फॉर्मिंग मटेरियल जो हमारा पेंट लगाने के बाद उसको अच्छी फिल्म जनरेट होनी चाहिए, अच्छी सी लेयर जनरेट होनी चाहिए, इसकी वजह से हम लोग फिल्म फॉर्मिंग मटेरियल यूज़ करते हैं। ओके, सो व्हीकल समझ में आया? व्हीकल में ये तीन टाइप्स होते हैं। ओके, सो पेंट व्हीकल, अभी ये जो पेंट है, अच्छा वाला पेंट, अगर हम लोग बोलेंगे पेंट क्यों यूज़ किया जाता है, बेसिक क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा कि वाई पेंट, पेंट क्यों, पेंट क्यों यूज़ किया जाता है? आप लोग को स्मूथ सरफेस देने के लिए, डेकोरेटिव चीज़ें और ब्यूटीफुल बनाने के लिए, देन हमारा जो मेटल है उसको उसका कोरोजन नहीं हो इसके लिए पेंट यूज़ किया जाता है। हमारे जो वॉल्स है वो अच्छी दिखनी चाहिए, आ, उसके लिए पेंट यूज़ किया जाता है। लाइट रिफ्लेक्ट करने के लिए पेंट यूज़ किया जाता है। हमारा वुड जो है, लकड़ी जो है, हमारे वुड का फर्नीचर होगा, फ्लोर होगा, उसको इंसेक्ट से, मॉइस्चर से और फंगस से, फंगस से, इस सबसे बचाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? पेंट यूज़ करते हैं। ओके, ये हो गए हमारे यूजेस ऑफ पेंट। पेंट हम लोग क्यों यूज़ करते हैं? ओके, इतना समझ में आया आप लोग को पेंट क्यों यूज़ किया जाता है? बेसिकली प्रोटेक्शन के लिए। ओके, वुड का प्रोटेक्शन करने के लिए, आयरन का प्रोटेक्शन करने के लिए, हमारे वॉल्स का प्रोटेक्शन करने के लिए, ओके, इन सब के लिए हम लोग पेंट यूज़ करते हैं। अब कोई भी पेंट जो हम लोग लेंगे, अच्छा वाला पेंट जो है उसकी क्वालिटी क्या होती है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है होते हैं, उसकी आ, मतलब फंक्शंस क्या होने चाहिए, उसमें क्या होना चाहिए। जो हमारा जो गुड पेंट है, अच्छा वाला पेंट, अच्छा वाला पेंट क्या होता है, कॉस्ट उसकी कम होनी चाहिए। पहली बात तो कॉस्ट पे आके अटकेगी, कॉस्ट उसकी कम होनी चाहिए। नेक्स्ट, ड्यूरेबल होना चाहिए, ज़्यादा साल तक चलना चाहिए। Okay, next UV rays protective होना चाहिए, रिफ्लेक्टिव होना चाहिए। यूवी रेज सन, सनलाइट की जो यूवी रेज है उससे रिफ्लेक्ट करना चाहिए। ओके, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। जो हमारे पेंटर लोग हैं और हम लोग अगर वो चीज़ पेंट की हुई चीज़ यूज़ करेंगे तो उसका हमारे हेल्थ के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए। ये सब जो क्वालिटीज़ है वो अच्छा पेंट की है। ड्रायर होना चाहिए, अच्छा जल्दी ड्राई होने वाला चाहिए, उसमें विस्कोसिटी होनी चाहिए, विस्कस होना चाहिए। ओके, ये सब जो प्रॉपर्टीज़ है ये सब हमारे गुड पेंट की होती है। जो उसकी फिल्म पेंट क्या होता है, व्हीकल क्या होता है, देन पेंट के फीचर्स क्या होते हैं, यूज़ क्या होते हैं, क्यों यूज़ किया जाता है, और अच्छा वाला पेंट जो है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ये ये अब हम लोग ने देखा। अब ये जो हम लोग पेंट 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 करते हैं उसमें एक्चुअली क्या यूज़ किया जाता है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो इसमें मिक्स की जाती है, वो अब हम लोग देखेंगे। सो, उसका फर्स्ट है पिगमेंट। पिगमेंट जो है क्या होता है, एक पाउडर फॉर्म में होता है पिगमेंट, जो बेसिक होता है, जो फिल्म फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी होता है। मेन पार्ट जो है वो है हमारा पिगमेंट। नेक्स्ट आता है हमारा व्हीकल, व्हीकल जो है हमने यहीं पे देखा था, व्हीकल क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट कंस्टिट्यूएंट होते हैं, उनका मिक्सचर होता है जिसको नाम हम लोग ने दिया है Chemistry में व्हीकल। नेक्स्ट है हमारा थिनर। थिन करने के लिए लिक्विड फॉर्म में होता है, इवेपोरेट होता है, फॉर एग्जांपल स्पिरिट है हमारा, केरोसिन है हमारा, ओके, ये जो है हमारा थिनर है। ड्रायर क्या होता है? ड्रायर मतलब ड्राइंग एजेंट होते हैं, कैटलिस्ट होते हैं जो पेंट को ड्राई करने के लिए यूज किए जाते हैं। ड्राई, ड्राइंग प्रोसेस जल्दी हो इसकी वजह से यूज किए जाते हैं, इसके लिए यूज किया जाता है। ओके, सो ये हो गया हमारा ड्रायर। अभी देखो नेक्स्ट है फिफ्थ, फिफ्थ टाइप है, फिफ्थ कंस्टिट्यूएंट है हमारा फिलर। फिलर क्या होता है? जो क्रैक्स होते हैं, कभी-कभी दीवार में होते हैं, कभी-कभी कभी फर्नीचर में भी होता है, वुड सरफेस पे होता है, कोई भी मेटल में होता है, जो क्रैक्स है उसको फिल करने के लिए क्या यूज किया जाता है? फिलर यूज किया जाता है। ओके, एंड प्लास्टिसाइजर जो है इलास्टिसिटी बढ़ाने के लिए, क्रैक्स को भरने के लिए, उसको अच्छे, अ, लुक वाइज अच्छा दिखने के लिए ये प्लास्टिसाइजर हम लोग यूज करते हैं। ओके, सो पेंट का बेसिक जो कंसेप्ट है आप लोग को समझ में आया होगा। सो देखिए हम, आ, आ, आगे का जो, जो चैप्टर है आपको हमारा जो MAHARASHTRA eAcademy ऐप जो है इसमें हम लोग ने पूरा चैप्टर दिया है इन डिटेल, उसके सब रिएक्शंस करके सब दिया हुआ है ये चैप्टर का। सो, जिसको भी और आगे डीप में पढ़ना है, डिटेल में चाहिए, अ, इंफॉर्मेशन, तो आप जाके वो ऐप डाउनलोड करके, अ, उसमें पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं, कुछ भी डाउट हो पूछ सकते हैं। सो, ये जो एमसीक्यू फॉर्मेशन में टेस्ट सीरीज भी लगा है उसमें आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। जैसे हमारे जो, जो एग्जाम्स होते हैं ऑनलाइन होते हैं, ये, अ, फिजिक्स एंड Chemistry के एमसीक्यू फॉर्मेट में होता है, तो उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। कभी-कभी कैसे होता है कि बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाता है, हो जाते हैं, अ, एग्जाम के टाइम में क्या सिलेक्ट करना है, नहीं सिलेक्ट करना है। सो ये जो शॉर्ट नोट वगैरह आप लोग को सब उसमें, उस ऐप में सब मिलेगा हमारा Chemistry का। ओके, सो आप लोग को ये चैप्टर, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो और डिटेल स्टडी के लिए आप क्या करेंगे, Maharashtra eAcademy ऐप हमारा डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे साइन अप कर लीजिए। Okay, thank you.